नमस्कार दोस्तों, सिक्स क्लास ncert का जो पांचवा चैप्टर है, सिक्स क्लास के जो ncert है geography की, उसकी पांचवा chapter major domains of the earth, यानी कि पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल के बारे में हमको पढ़ना है। हम इसको देखते हैं क्या होता है। ये पर्यावरण के क्या है, यानी कि, अ, तीन घटक होते हैं। कौन-कौन से होते हैं उसको हम समझते हैं। हम देखते हैं क्या पहला क्या होता है, Lithosphere. Lithosphere मतलब होता है भूमंडल। Lithosphere का अर्थ क्या होता है, भूमंडल। हम भूमंडल को हम समझेंगे। और atmosphere का अर्थ होता है क्या, वायु वाला जो, अ, होता है उसको, जो वायु होता है, यानी कि वायु जो है चारों तरफ से अर्थ को क्या है, घेरे हुई है, उसको हम देखते हैं। फिर जलमंडल, हम इस सबको डिटेल्स हम समझते हैं। हम सबसे पहले हम जानते हैं क्या कि atmosphere के बारे में, Lithosphere के बारे में और hydrosphere के बारे में हम क्या समझते हैं। Lithosphere क्या होता है, Lithosphere मतलब होता है भूमंडल। तो भूमंडल यानी कि भूमि का जो, जो लैंड एरिया है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, भूमंडल बोलते हैं। और पानी वाला जो एरिया है उसको हम वाटर बॉडी जो है उसको हम क्या बोलते हैं, hydrosphere बोलते हैं। यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, जलमंडल बोलते हैं। इसको वायुमंडल हम बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, वायुमंडल। वायु का मंडल है ये। क्या है, हर जगह जो है वायु, ये अर्थ हुआ और ये वायु का लेयर हुआ, हर तरफ से हमको क्या है, अर्थ का प्रेशर जो है पड़ता है, अर्थ पे प्रेशर जो है क्रिएट होता है। तो हम इसको हम समझते हैं। हम देखते हैं क्या ये ग्रीक वर्ड सब है। लिथोस का अर्थ होता है स्टोन, स्टोन, लिथोस का अर्थ होता है स्टोन मतलब होता है पत्थर। और फिर देखते हैं एटमोस का अर्थ क्या होता है, वाष्प होता है। एटमोस मतलब होता है वाष्प, ठीक है। और ह्यूडर का अर्थ क्या होता है, पानी, यानी कि जल, इसका अर्थ होता है पानी। और ये तीनों एक जगह जब मिलता है, यानी कि लिथोस मिलता है प्लस क्या होता है, एटमोस मिलता है, और प्लस क्या होता है, ह्यूडर, यानी कि जल। कहने का अर्थ क्या है, ये सब तीनों जहां मिलता है वह क्या हो जाता है, बायोस्फीयर का निर्माण करता है, बायो का निर्माण करता है। बायोस का अर्थ क्या होता है, जीवन, यानी कि बायोस का अर्थ हो जाएगा क्या, लाइफ। समझ में आ रहा है ना। फिर हम देखते हैं इसको ऐसे देखते हैं, ये क्या हुआ, ये Lithosphere हो गया, ये क्या हो गया, ये आपका हा-, hydrosphere हो गया, और ये क्या हुआ, ये आपका atmosphere हो गया। तो ये जो छोटा सा क्षेत्र, जो सीमित क्षेत्र बचता है, ये नैरो जोन, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलते हैं बायोस्फीयर। बायोस्फीयर, बायोस्फीयर किसको बोलते हैं, समझ में आ गया कि बायोस्फीयर इसी को हम बोलते हैं।
फिर हम देखते हैं क्या कि Lithosphere होता क्या है, यानी कि Lithosphere हम उसको बोलते हैं जो सॉलिड पार्ट होता है उसको हम, यानी कि ठोस जो पार्ट होता है जिस पर हम लोग रहते हैं इसको, और ऊपर वाले पार्ट्स को हम क्या बोलते हैं, क्रस्ट बोलते हैं, यानी कि भूपर पट्टी बोलते हैं। क्रस्ट मतलब होता है क्या, भूपर पट्टी, भूपर पट्टी। तो ये भूपर पट्टी ऐसे होगा, तो ये भूपर पट्टी क्रस्ट। तो कहने का अर्थ क्या है कि ये ऊपर वाला जो क्रस्ट जो है ये क्या है, किस चीज से, ये क्रस्ट में जो रॉक्स पाए जाते हैं, जो चट्टान पाया जाता है, उससे मिल करके ऑफ the earth crust. तो इसको क्या हम ऐसे समझेंगे कि ये जो क्रस्ट हुआ, क्रस्ट में जो रॉक्स पाया जाता है उससे मिलके, और क्या है, और थिन लेयर ऑफ soil. तो soil हम किसको बोलते हैं, soil हम किसको बोलते हैं, soil मतलब होता है क्या, मृदा। तो हम मृदा किसको बोलते हैं, जहां पे हम लोग क्रॉपिंग करते हैं, जहां पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग फसल उगाते हैं, जहां पे हम लोग रहते हैं। ऊपर वाले पार्ट्स को जो पतला परत होता है, एकदम बिल्कुल पतली परत है, थिन लेयर यहाँ लिखा हुआ है, उसको हम क्या बोलेंगे, मृदा बोलते हैं। तो किससे किससे मिल करके बना है, यानी कि क्रस्ट soil से मिल करके क्या है, बना हुआ है। फिर हुआ ये, ये तो पानी वाला परत हो गया, हम आगे समझेंगे। और ये हमारा क्या है, स्थल है, ये हमारा स्थल है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको इसी को हम क्या बोलेंगे, Lithosphere हम बोलते हैं, ठीक है। इसको तो ये क्या हो गया आपका, ये क्रस्ट हो गया। ये वाला पार्ट जो दिखाई दे रहा है ये पूरा पार्ट क्या है, क्रस्ट हो गया। और उसके बाद क्या है, ये मेंटल, उसके नीचे जो आएगा ना ये सब, ये क्या हुआ, ऊपर वाला पार्ट जो हो गया ये आपका क्रस्ट हुआ, क्रस्ट। और उसके जस्ट नीचे वाला पार्ट जो है उसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे मेंटल, एम मेंटल। और जो बीच वाला पार्ट जो बचता है उसको हम क्या बोलते हैं, कोर, ठीक है। तो ऊपर वाला पार्ट जो है क्रस्ट हुआ और बीच वाला पार्ट क्या हो गया, मेंटल हुआ, और फिर जो है ये कोर हुआ। ये मिट्टी की पतली परत परतों से बना होता है जिसमें जीवों के लिए क्या है, पोषक तत्व है। यहाँ पे क्या है, that content nutrients element which sustain organism, यानी कि जीवों के लिए क्या है, जीवों के लिए पोषक तत्व यहाँ पे उपलब्ध है। वो भूमंडल को क्या करते हैं, यानी कि भूमंडल मतलब Lithosphere, यानी कि Lithosphere जो है उसको दो पार्ट्स में बांटा जा सकता है। बड़े पार्ट्स को क्या बोलते हैं, बड़े पार्ट्स को भूपरपट्टी बोलते हैं, और फिर जो है ये पानी वाला जो पार्ट्स होता है जहाँ पे वाटर बॉडीज है उसको क्या होता है, महासागरीय बेसिन बोला जाता है। ठीक है, तो लार्ज एरिया जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको, उसको हम क्या बोलते हैं, यानी कि स्थलीय भाग, भूपरपट्टी। स्थलीय भाग को क्या बोलते हैं, भूपरपट्टी। भूपरपट्टी मतलब क्रस्ट, समझ गए, भूपरपट्टी। और ये जल वाला जो भाग है ओसिन, ओशियन बेसिन इसको बोलते हैं। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं क्या कि हम लोग जैसे कहते हैं कि किसी चीज़ का, जैसे यहाँ पे हम समझते हैं ये हमारा क्या हुआ, ये हमारा अर्थ का सरफेस है। ठीक है, Lithosphere, और Lithosphere में ये प्लेन हुआ, और यहाँ पे जो है मान लेते हैं पठार है, पहाड़ है, बहुत सारा चीज़ पहाड़ है मानते हैं। और उसके बाद क्या है, यहाँ पे क्या है, वाटर बॉडीज है यहाँ पे। तो ये दो पार्ट्स में बटा हुआ है, यहाँ से ये अलग पार्ट्स हो गया जिसको हमने क्या बोला, भूपरपट्टी बोला, और इधर वाले पार्ट्स को हम लोग क्या बोले, महासागरीय बेसिन बोले, ये, ये वाला पार्ट। तो हम एक और चीज़ क्या देखते हैं कि इसका हाइट, जैसे मान लेते हैं कि माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट का हाइट जो है अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर है, तो वो कैसे है, ये अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर का अर्थ क्या हुआ, ये सी का जो लेवल है ना, सी का लेवल यानी कि इसका सरफेस सी का, सी का लेवल जो है हर जगह एक समान होता है। लेकिन हम यहाँ पे देखेंगे ये, ये जो क्रस्ट है जहाँ पे क्या है, पहाड़ है, पठार है, कहीं पे मैदानी जगह है तो ऊंच, ऊंचा है, कहीं नीचा है, और कहीं पे बालू का रेत है, तो ये बहुत सारा चीज़ इसमें बहुत सारा परिवर्तन देखने को मिलता है। लेकिन हम जब महासागर में जाते हैं, महासागर के तल को देखते हैं, सी के लेवल को देखते हैं, तो हम क्या देखते हैं कि वो हर जगह एक समान है, इसलिए उसको क्या कहा जाता है, उसको जीरो बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है, जीरो, कारण कि समुद्र का तल जो है एक समान, हर जगह जो है एक समान होता है। तो हम क्या करेंगे, इसके तल के यहाँ अगर इसका ये तल है, इसका ये तल है, तो यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से हम हाइट मापते हैं। कंफ्यूज नहीं होइएगा, फिर इसको हम एक बार और हम समझाते हैं ये कैसे होता है। हम क्या देखते हैं कि जैसे ये क्या हुआ, ये आपका प्लेन है, मैदानी क्षेत्र है, ये आपका पहाड़ हो गया, और यहाँ पे जो है ना सी का लेवल है यहाँ पे। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ से हाइट हम मापते हैं। तो ये माउंट एवरेस्ट का पीक है मानते हैं, जो नेपाल में है, तो इसका हम हाइट जो है अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर जो है किसका, यानी कि सी लेवल से इसका ऊंचाई हम मापते हैं, क्योंकि सी लेवल जो है हर जगह क्या होता है, एक समान होता है। दूसरा हम देखेंगे क्या, मेरियाना ट्रेंच को देखते हैं। मेरियाना ट्रेंच जो है वो जो पैसिफिक ओशियन में है तो उसको देखते हैं। तो जैसे ये स्थल हुआ, ये आपका क्या हुआ, ये आपका पहाड़ है, ये आपका सी लेवल है, और इसी में क्या है, ये मेरियाना ट्रेंच जो पैसिफिक ओशियन में है। कहाँ है, पैसिफिक, पैसिफिक ओशियन में है, यानी कि प्रशांत महासागर में है। ये अंदर के तरफ है बिल्कुल। इसका गहराई जो है कितना है, हमारी अर्थ है, तो यहाँ हम देखते हैं 29% क्या है, ये लैंड एरिया है। क्या है, लैंड एरिया है, यानी कि, और ये वाटर बॉडी जो है ये 71% जो है वाटर बॉडी है, तो उस यानी कि सिर्फ पानी है 71% और 29% ही लैंड एरिया है, यानी कि बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे जलमंडल। तो जलमंडल किसको बोलेंगे कि ये अर्थ है, तो अर्थ के बहुत बड़े भाग पर क्या है, जल है, यानी कि पानी है, इसलिए इसको हम क्या बोल-, बोलते हैं, hydrosphere बोलते हैं। Water covers a very big area of the earth surface and this area is called hydrosphere. तो hydrosphere के बारे में समझ गए कि बहुत बड़े भाग पर जो पानी पाया जाता है, बहुत बड़े भाग पर जो पानी है उसको हम क्या बोलते हैं, जलमंडल बोलते हैं। और पृथ्वी के क-, क्या है, 71% हमने क्या बताया, सिर्फ जल ही जल है और 29% क्या है, स्थल है। तो इसको देख लीजिएगा। और पृथ्वी पर पाए जाने वाले यानी कि ये इसमें 71% का 97% जो है क्या है, ओशियन में पाया जाता है, ओशियन में पाया जाता है। कहने का अर्थ क्या है, ये पानी जितना भी पानी है, पीने योग्य पानी जो है मात्र 3% ही फ्रेश वाटर बचता है। जैसे पॉन्ड्स का हो गया, लेक झील का हो गया, या ग्राउंड वाटर हो गया, ये सब क्या है 3% में ही है। कितना कम है, बहुत ही कम है। तो हम फिर हम देखते हैं क्या, अब हम वायुमंडल के बारे में हम थोड़ा जानते हैं। वायुमंडल क्या है, वायुमंडल में ऑक्सीजन और न-, नाइट्रोजन का बना होता है वायुमंडल। हम देखते हैं क्या ये अर्थ है, तो अर्थ पे क्या है, अर्थ पे वायु का वायु दाब पड़ता है, यानी कि वायु का प्रेशर, एयर प्रेशर पड़ता है, तो इधर से भी पड़ता है, हर जगह से पड़ता है। एयर का प्रेशर जो है अर्थ पे हर जगह से समान पड़ता है। लगभग कितना मीटर तक, 1600 किलोमीटर तक क्या है, अर्थ का प्रेशर पड़ता है। ये अर्थ है, ध्यान दीजिएगा। और ये क्या है, एयर का प्रेशर है 1600 किलोमीटर तक। तो हर जगह क्या है, हर तरफ से एक एकदम सामान्य जो है पड़ता है। वायुमंडल में ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का क्या है, पूरा वायु का मंडल बना हुआ है, यानी कि वायुमंडल पूरा क्या है, atmosphere किस चीज से बना हुआ है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन से मिलकर के बना हुआ है। आयतन के यानी कि वॉल्यूम के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे, आयतन के अनुसार क्या है, 78% क्या है, नाइट्रोजन है, क्या है, 78% नाइट्रोजन है। और ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन कितना है, 21% हो जाएगा। और कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन और जितने भी गैस है, यानी कि 1% मात्रा जो है अदर गैस का बचता है, अदर गैस का बचता है 1%, ठीक है, हाँ ठीक है, 1% अदर गैस है, जिसमें से क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत महत्वपूर्ण रोल है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और ऑक्सीजन के बारे में हम जानते हैं, नाइट्रोजन के बारे में भी हम जानेंगे। यानी कि ऑक्सीजन सांस लेने के लिए बहुत ही आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के बारे में हम लोग जा, जानते ही होइएगा। तो नाइट्रोजन का हम लोग कुछ जानेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड पौधों के लिए जो है बहुत ही आवश्यक होता है, क्यों कि वो क्या होता है, पौधा सब इसी से संतुलन में रहता है। वो वृद्धि के लिए कार्बन डाइऑक्साइड जो है पौधे की वृद्धि के लिए बहुत ही जरूरी है। और पृथ्वी पर तापमान जो है बैलेंस किया हुआ रहता है। कौन किया रहता है, carbon dioxide. Carbon dioxide क्या किया रहता है, जैसे ये आपका सन हुआ, ये सन है और ये आपका अर्थ है, तो सन से जो लाइट जो हमारे पृथ्वी पर आती है वो पृथ्वी पर आती है और चली जाती है, आती है जाती है। तो लेकिन क्या है यहाँ पे अगर क्या है कार्बन डाइऑक्साइड है CO2, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है यहाँ पे ये क्या करती है, ये इस रेज को आने देती है, लेकिन जाने से क्या है, जाने नहीं देती है, इसको क्या है, इसको रोक लेती है। समझ में आया? जिससे क्या होता है, तापमान यानी कि टेम्परेचर जो है बिल्कुल बैलेंस वे में रहता है, ठीक है। तो कहने का अर्थ क्या है कि सूर्य का किरण जो है, सूर्य का लाइट जो है, सनलाइट हमारे अर्थ पे आती तो है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड के वजह से, CO2 के वजह से क्या है, वापस पूरी तरह नहीं जा पाती है, जिससे हमारे क्या होता है, अर्थ का टेम्परेचर बिल्कुल बैलेंस रहता है। और कार्बन डाइऑक्साइड दूसरा क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड से क्या होता है कि पौधों में वृद्धि होता है, ठीक है।
तो वायुमंडल गैसों की वह परत जो पृथ्वी को चारों ओर से घिरे हुए है उसे हम वायुमंडल बोलते हैं। हमने बताया है कि अर्थ का प्रेशर हर जगह जो है समान लग रहा है। फिर हम देखते हैं क्या वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक जब जाइएगा तो आपको वायुमंडल मिलेगा। जैसे हमने बताया था कि ये 16 किलोमीटर तक मतलब क्या, सोलह की सोलह सौ किलोमीटर तक मतलब 1600 किलोमीटर तक हर जगह, हर जगह से क्या है 1600 किलोमीटर तक क्या है वायुमंडल है। यानी कि वायुमंडल का परत जो है लेयर हर जगह है। हमको वायु का प्रेशर जो है अर्थ पे हर जगह से आता है। वायुमंडल को उनके घटकों तथा तापमान के अन्य आधार पर पांच परतों में हम मेनली हम देखते हैं क्या टेम्परेचर के आधार पर क्या होता है, टेम्परेचर के आधार पर हम क्या करते हैं इसको पांच परतों में बांटते हैं। उसको हम देखेंगे क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल। हम इसको पहले देखते हैं क्या अर्थ से जब हम जाएंगे ऊपर तो क्या है तेरह किलोमीटर कहीं वेरिएशन भी हो रहा है, तेरह किलोमीटर तक हम जाते हैं तो क्या मिलता है हमको क्षोभ मंडल मिलता है, यानी कि Troposphere हमको मिलता है। Troposphere जहाँ पे मौसम संबंधी जितने भी घटनाएं होती है वो क्या है इसी Troposphere यानी कि इसी किसमें यानी कि क्षोभ मंडल में होता है, इसी Troposphere में होता है। stratosphere दूसरा क्या होता है समताप मंडल। यहाँ पे हम, हम क्षोभ मंडल के बारे में ही हमको विशेष पढ़ना है, इसके अकॉर्डिंग ही ये क्या है टेम्परेचर के बारे में हमको पढ़ना है। तो समताप मंडल यानी कि stratosphere हो गया। फिर क्या है मेजोस्फीयर जिसको हम मध्यमंडल बोलते हैं, थर्मोस्फीयर यानी कि आयन मंडल बोलते हैं, और एक्सोस्फीयर जिसको हम बहिर्मंडल बोलते हैं। तो हमने क्या देखा कि जैसे एक और चीज है कि हम जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं पहाड़ों पे जैसे जाएंगे तो वहां पे क्या होता है कि एयर का प्रेशर क्या होता है धीरे धीरे कम होना शुरू होता है। यानी कि नीचे हम देखते हैं यहाँ की घनत्व में क्या होता है कमी होने लगता है, इसका डेंसिटी जो है कम होने लगता है। ये अर्थ सरफेस हुआ यहाँ, और यहाँ से जैसे हम ऊपर जाते हैं जन फिर हम क्या करते हैं हम देख लेते हैं माउंट एवरेस्ट को हम लेते हैं, इसका उदाहरण माउंट एवरेस्ट से लेते हैं। हम जैसे हम अर्थ सरफेस से जैसे हम ऊपर की तरफ हम जाते हैं तो क्या होता है ऑक्सीजन का सिलेंडर जो है देखिएगा ये अपने पीठ पे बैक पे क्या होता है लाद के लेके जाता है। क्यों कि यहाँ पे जैसे जाएगा जैसे जैसे ऊपर की तरफ जाएगा तो क्या होता है कि हवा के घनत्व में यानी कि एयर डेंसिटी क्या होता है धीरे धीरे कम होने लगता है, डिक्रीज होने लगता है। डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी क्या होता है ऊपर की तरफ जैसे हाइट पे जाएंगे तो ये कम होने लगता है।
तो जैसे ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ क्या है कि एयर का डेंसिटी क्या होता है, यानी कि एयर का डेंसिटी क्या होता है, कम होते जाता है। ठीक है, तो इसको देख लीजिएगा, यानी कि जैसे जैसे हम हाइट पे जाएंगे एयर का डेंसिटी क्या है, धीरे धीरे कम होने लगता है। वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने पर तापमान क्या है, घटता है, टेम्परेचर में भी क्या होता है, कमी आती है। वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है। हमने समझाया कि हर जगह से जो है सामान्य दबाव जो है डाल रहा है, अर्थ पे पड़ रहा है, और अलग-अलग स्थानों पर वो यानी कि अलग-अलग जब स्थान पे हम जाते हैं तो क्या होता है, वायु दाब अलग-अलग होती है। जैसे हम उदाहरण से समझ लेते हैं, जैसे हम मानते हैं यहाँ पे राजस्थान और यहाँ पे है बिहार, तो हम ये राजस्थान समझाने के लिए हम बोल रहे हैं कि यहाँ पे हम जाएंगे तो हम कहीं देखते हैं एयर का प्रेशर जो है यहाँ पे ज़्यादा, और यहाँ पे जाएंगे तो एयर का प्रेशर कहीं कम, इसको ये बता रहा है। वायु दाब उच्च, वायु दाब से निम्न, और वायु जो है यानी कि जो वायु बहती है, मूविंग एयर को हम क्या बोलते हैं, गतिशील वायु को क्या बोलते हैं हम, हम पवन बोलते हैं, विंड बोलते हैं। जो गतिशील वायु है, मूविंग एयर है, उसको हम क्या बोलते हैं, ऐसे जो वायु मूव कर रही है इसको हम विंड बोलते हैं, विंड यानी कि पवन बोलते हैं। तो ये पवन का डायरेक्शन यानी कि क्या होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर के तरफ होता है। तो यहाँ पे मान लेते हैं राजस्थान के इलाके में हाई प्रेशर है, हम जब हम प्रेशर बेल्ट को पढ़ेंगे तो इसको अच्छा से और समझाएंगे, तो कारण कि सिक्स क्लास में बहुत कम ही पढ़ना है। तो हाई प्रेशर से क्या है, और यहाँ पे लो प्रेशर है बिहार में, तो हवा क्या है, हाई प्रेशर से क्या है, लो प्रेशर की तरफ जो है गमन करती है, यानी कि मूविंग होता है। फिर हम देखते हैं जीवमंडल के बारे में हम देखते हैं। तो जीवमंडल हम किसको बोलते हैं, हमने बताया यहाँ पे बताए थे, ये आपका Lithosphere है, ये यहाँ पे आपका hydrosphere है, और यहाँ पे क्या है, ये atmosphere है। तो ये जो पार्ट जो बनता है, बचता है छोटा सा, इसको हम बायोस्फीयर बोले थे, बायोस्फीयर। बायोस्फीयर मतलब जीवमंडल या जैवमंडल, जैवमंडल ही इसको बोलिए, जैवमंडल। तो हम देखते हैं क्या, यह एक सीमित क्षेत्र है जहां स्थल, जल एवं वायु एक साथ मिलते हैं। तो यहाँ पे देखें क्या है, ये स्थल है, Lithosphere है, जल है, hydrosphere है और atmosphere है, यहाँ पे वायु मिल रहा है। यानी कि जल, थल, वायु जहाँ पे मिलती है, यानी कि जल हुआ, जल, और दूसरा क्या हुआ, स्थल और वायु, जहाँ पे मिलती है उसको क्या बोलेंगे, बायोस्फीयर बोलेंगे, यानी कि जैवमंडल या जीवमंडल हम बोलेंगे। ठीक है, जैवमंडल बोलिए या जीवमंडल बोलिए, जीवमंडल। तो हम जीवमंडल किसको बोलेंगे, जहाँ पे जल, स्थल, वायु तीनों मिलता है और जहाँ पे क्या है, लाइफ जो है सर्वाइवल होता है, जहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियाँ हैं जो कि सूक्ष्म जीवों से लेकर के, यानी कि छोटे-छोटे, अ, क्या है, छोटे-छोटे, अ, माइक्रोब्स है, बैक्टीरिया है और बड़े मैमल्स तक, यानी कि छोटे जीव से लेकर के बड़े जीव तक जितने भी है वो इसमें, किसमें, इसी बायोस्फीयर में रहते हैं, इसी में रहते हैं, इसी संकीर्ण क्षेत्र में। ये छोटा सा क्षेत्र है फिर भी इसी में लाइफ जो है सर्वाइव है। तो यहाँ देखते हैं जहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियाँ हैं जो कि सूक्ष्म जीव एवं बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारियों की आकार में पाई जाती है, यानी कि बड़े आकार वाले जीव भी यहाँ पे पाए, पाए जाते हैं। ये देख लीजिए, ये, uh, that vary in size from the microbe and bacteria to huge animal. अब कहने का अर्थ है छोटे, यानी कि छोटा-छोटा जो जीव है उससे लेकर के और जैसे हाथी तक, मान लेते हैं एलिफेंट तक पाया जाता है। किसमें, इसी में पाया जाता है, इसमें पाया जाता है, इसी में पाया जाता है, इसी बायोस्फीयर में। कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक महत्वपूर्ण क्या है, घटक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि के कारण, अगर कार्बन डाइऑक्साइड के लिए तो हम बताए हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है क्या है कि, अ, अ, सन का जो लाइट आता है उसको आने तो देती है, लेकिन आने से क्या है, ये कार्बन डाइऑक्साइड रोकता है, जिससे क्या होता है, अर्थ का टेम्परेचर जो है बना हुआ रहता है। लेकिन इसका मात्रा अगर कार्बन डाइऑक्साइड, ये जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हुआ, अगर ये बहुत ज़्यादा हो गया क्या होगा, तो सन का लाइट तो आएगा लेकिन ये पूरा तरह क्या होगा, यहीं पे रुक जाएगा, जिसके रुकने से क्या होगा, यहाँ का टेम्परेचर तो बहुत ज़्यादा, यानी कि रहने लायक नहीं रहेगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इससे, इसके ज़्यादा होने से क्या होता है कि ग्रीन हाउस गैस के बारे में, अ, पढ़ेंगे, environt and ecology में हम लोग डिटेल्स पढ़ेंगे। तो क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा जब हो जाता है तो उससे क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग होता है। ग्लोबल वार्मिंग मतलब क्या होता है, भूमंडलीय तापन या तपन बहुत ज़्यादा अर्थ का बढ़ जाता है, तो उसको हम बोलते हैं global, global warming. Warm means गर्म होता है, वार्मिंग। तो क्या होता है, यानी कि भूमंडल क्या है, अर्थ क्या है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर जो है अर्थ पे आने लगता है, जहाँ पे लाइफ जो है सर्वाइव करने में काफ़ी कठिनाई होती है। और क्या है, ग्लेशियर पिघलने लगेगा तो सी लेवल, इसके बारे में तो, अ, डिटेल्स हम लोग को पढ़ना ही है। इसलिए यहाँ पे क्या है, इसलिए भूमंडल, वायुमंडल एवं जीवमंडल के बीच प्राकृतिक संतुलन बनाए रखने के लिए पृथ्वी के संसाधनों को सीमित उपयोग की आवश्यकता है। यानी कि हम लोग क्या करते हैं, किसी भी चीज़ का उपयोग जो है इतना ना ज़्यादा उसका मिसयूज नहीं करना चाहिए, अपने हिसाब से उसको उपयोग में लाना चाहिए, जिससे क्या, क्या होगा, प्रकृति में यानी कि नेचर में क्या होगा, संतुलन बैलेंस बना हुआ रहेगा। अब हम देखते हैं थोड़ा सा कॉन्टिनेंट के बारे में। अब जानते हैं कि कॉन्टिनेंट क्या है। अब स्थलीय भाग में हम क्या, हम अब हम देखते हैं क्या सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन है, एशिया। एशिया क्या है, लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है जो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। जैसे हमने क्या बताया था, ये आपका अर्थ हुआ, और अर्थ को जो ये बीच से जब हम काटते हैं तो ऊपर वाले को हमने क्या बोला था, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर बोले थे, और नीचे वालों के क्या बोले थे, साउदर्न हेमिस्फीयर बोले थे। लेकिन फिर इसी अर्थ को हम क्या किए थे, जीरो डिग्री यानी कि प्राइम मेरिडियन जब पढ़ाए थे, आप पिछले लेक्चर देखिएगा, तो इसको क्या बोले थे, वेस्टर्न हेमिस्फीयर बोले थे, और इसको क्या बोले थे, इसको हम ईस्टर्न हेमिस्फीयर बोले थे। तो एशिया कहाँ पड़ता है, यही ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है, और वन बाई थर्ड में ये पूरा फैला हुआ है, यानी कि बहुत दूर तक फैला हुआ है। हम देखेंगे यहाँ, ये आपका एशिया है, ये क्या है, ये एशिया हो गया, कितना बड़ा है, बहुत बड़ा है एशिया। और क्या है, ये यहाँ से जब देखते हैं इसको हम यहाँ से बीच से काटते हैं तो ईस्टर्न में हुआ ना, ये ईस्टर्न, ईस्टर्न पार्ट में है, तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर इसको हम बोलते हैं। और यहाँ से क्या है, एशिया, यहाँ तक एशिया है, और इसके जस्ट बाद जो है ये यू-, यूरोप वाला ये हिस्सा है, ये यूरोप वाला हिस्सा है, ठीक है, ये यूरोप वाला हिस्सा है। और हम क्या देखते हैं कि यहाँ पे यूरोप, यहाँ पे यूराल माउंटेन है, यहाँ पे हमको पढ़ना है यूराल माउंटेन, जो क्या करता है, एशिया और यूरोप को अलग करता है। और एशिया और यूरोप को सम्मिलित रूप से क्या बोलते हैं, ये दोनों एक में है, यूराल माउंटेन अगर बीच में है, और इसको सम्मिलित रूप से यानी कि इस सबको लेकर के हम क्या बोलते हैं, Asia, Asia plus Europe, Europe, तो इसको हम क्या बोलते हैं, यूरेशिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, यूरेशिया हम बोलते हैं। यूरेशिया का अर्थ क्या हुआ, यूरोप प्लस एशिया, ठीक है। अब सबसे बड़ा क्या है, ये सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है विश्व का सबसे, यानी कि नंबर वन पे इसको दे दीजिए, नंबर वन है। पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का एक तिहाई, वन बाई थर्ड पे क्या है, ये पूरा अगर एरिया हम देखते हैं, इस पूरा को मिला लेंगे तो उसका वन बाई थर्ड सिर्फ यही है, यानी कि वन बाई थर्ड में फैला हुआ है। ये क्या है, यानी कि ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, यानी कि पूर्वी गोलार्ध में, यहाँ पे पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। अच्छा, कर्क रेखा, कर्क रेखा जो है क्या है, कर्क रेखा इससे होकर के गुजरती है। कर्क रेखा मतलब क्या है, हमने बताया था ये इक्वेटर हुआ, ऊपर वाला क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसको हम क्या बोलते हैं, कर्क रेखा बोलिए, कर्क रेखा या ट्रॉपिक ऑफ, इंग्लिश में कैंसर इसी को बोलते हैं। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है ये इससे होकर के गुजरती है, पास होती है। इसके पश्चिम में क्या है, इसके पश्चिम मतलब ये साइड हो गया, इसको हम बोले हैं यूराल माउंटेन है, यूराल माउंटेन है, यहाँ पे यूराल माउंटेन है, एमटी लिख देते हैं, यूराल माउंटेन हुआ। तो इसके पश्चिम में यूराल माउंटेन पड़ेगा और प्लस क्या होगा, ये यूरोप वाला हिस्सा पड़ेगा। ये दोनों को क्या कहते हैं, एशिया और यूरोप को सम्मिलित रूप से हम क्या बोलते हैं, यूरेशिया बोलते हैं। अब हम यूरोप के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, यूरोप क्या है। यह एशिया से माने बहुत छोटा है, एशिया से यहाँ पे देखिए ये एशिया इतना बड़ा है, ये क्या है, बहुत छोटा है, ये एशिया से क्या है, छोटा है। और एशिया और क्या है, यह एशिया के पश्चिम में हमने बताया था आर्कटिक वृत्त इससे होकर के गुजरती है। तो आर्कटिक वृत्त हम किसको बोलते हैं, जैसे हमने इसको समझाया था, ये इक्वेटर हुआ, ये इक्वेटर हुआ, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हुआ, और ये क्या हुआ, आर्कटिक, आर्कटिक सर्कल हो गया। तो आर्कटिक सर्कल इससे होकर के क्या है, गुजरती है यूरोप से। और तीनों तरफ जो है जल से ये क्या है, घिरा हुआ है। ये इधर भी जल है, इधर भी जल है और इधर भी जल दिखाई दे रहा है, सिर्फ इसी साइड में जल नहीं है। तो चारों दिशा में तीन तरफ से क्या है, ये जल से घिरी हुई है। अब समझ में आया होगा। तो यूरोप के जस्ट बाद हम देखते हैं क्या, अफ्रीका का। अफ्रीका, अफ्रीका क्या है, सेकेंड लार्जेस्ट है, यानी कि दूसरा नंबर हम इसको दे देते हैं, वो फर्स्ट वाला हुआ और ये सेकेंड लार्जेस्ट है। एशिया के बाद विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप है। Africa is the second largest continent after Asia. तो कहने का अर्थ क्या है, एशिया से जस्ट बाद में कौन है, ये है। विषुवत वृत्त शून्य अक्षांश एवं इससे क्या है, तीनों tropic of Cancer, tropic of Capricorn और इक्वेटर सब जो है इससे होकर के फैला हुआ है। कहने का अर्थ क्या है, ये तीनों यानी कि zero degree equator, tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, तीनों जो है इससे होकर के गुजरता है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग क्या है, उत्तरी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध में जब देखेंगे यानी कि हम इसको हम क्या किए, यानी कि इक्वेटर से ऊपर वाले को हम क्या है, उत्तरी गोलार्ध बोलते हैं। जैसे इसको, इस वाले पार्ट्स को उत्तरी गोलार्ध, तो इसका बहुत बड़ा हिस्सा क्या है, उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या है, इसका बहुत बड़ा भाग है।
एकमात्र ऐसा महाद्वीप जिसे होकर के कर्क एवं मकर रेखा, विषुवत रेखा, हमने बताया कि तीनों रेखा क्या है, इससे गुजरती है। सहारा डेजर्ट जो है, सहारा रेगिस्तान जो सबसे गर्म रेगिस्तान है, वो अफ्रीका में ही पाया जाता है। यहाँ पे देखिए, सहारा रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो अफ्रीका में पाया जाता है। The Sahara desert, the world's largest hot desert is located in Africa. तो अफ्रीका में हमने जाना कि सहारा डेजर्ट कहाँ है, अफ्रीका में पड़ता है। विश्व की सबसे लंबी नदी, लंबाई में, लंबाई लंबी नदी नील नदी जो है इससे होकर के गुजरती है, ठीक है। The world longest river Africa, ठीक है। तो विश्व का सबसे बड़ा क्या है, सबसे लंबी नदी अफ्रीका से ही होकर के गुजरती है। तो एक तो रेगिस्तान देखिए, गर्म रेगिस्तान जो है विश्व का सबसे क्या है, तो विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान अफ्रीका से होकर के, और सबसे लंबी नदी जो है विश्व का नील नदी इसी अफ्रीका से होकर के गुजरती है। अब हम देखते हैं उत्तरी अमेरिका के बारे में, यानी कि विश्व का तीसरा क्या है, तीसरा लार्जेस्ट है उत्तरी अमेरिका, यानी कि नॉर्थ अमेरिका क्या है, थर्ड नंबर हम क्या किसको देंगे, नॉर्थ अमेरिका को। तो इसको हम तीन नंबर दे दिए। ये नॉर्थ अमेरिका क्या है, थर्ड नंबर है। यह दक्षिण अमेरिका से एक संकरे, हम देखेंगे क्या यहाँ तक क्या है इसका फैलाव है, यानी कि नॉर्थ अमेरिका का, और इसके बाद क्या है, ये साउथ अमेरिका यहाँ से शुरू हो जाता है, साउथ अमेरिका यहाँ से शुरू हो जाता है, यानी कि दक्षिणी अमेरिका यहाँ से शुरू हो जाता है। ये पनामा है, अच्छा इसको समझ रहे हैं। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप था, it is the third largest continent of the world. यह दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल से जुड़ा हुआ है, जैसे पनामा संधि कहते हैं। ये पनामा संधि है, ये इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। हम सबको समझेंगे कि आ, आ, पनामा इस्थमस किसको बोलते हैं, अब बाद में समझेंगे। यह महाद्वीप तीन महासागरों से तीनों तरफ से क्या है, महासागरों से घिरा हुआ। यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा हुआ है। यह तीनों तरफ जो है अलग अलग महासागर है, उससे घिरा हुआ है, ठीक है। और यह पूरी तरह क्या है, ये देखिएगा, ये यहाँ पे, यहाँ पे तो ये हुआ, तो ये पूरी तरह क्या है, यहाँ पे जब देखेंगे तो ये जीरो डिग्री के ऊपर, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये पूरा तरह से है, यानी कि ये पूर्वी गोलार्ध में पूरा तरह पूर्वी गोलार्ध में है। इसका लोकेशन क्या है, पूर्वी गोलार्ध में पूरा तरफ है पूर्वी गोलार्ध। तो इसको समझ गए। अब देखते हैं दक्षिणी अमेरिका।
यहाँ तक हम देखें उत्तरी अमेरिका ऊपर और नीचे क्या है, दक्षिणी अमेरिका। अधिकांश भाग इसका क्या है, ये तो दक्षिण में है, तो ये क्या है, साउदर्न हेमिस्फीयर में है, यानी कि दक्षिणी गोलार्ध में इसका फैलाव है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज, यहाँ पे देखेंगे कि एंडीज पर्वत श्रृंखला है, ठीक है। एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण तक की ओर स्थित है, ठीक है, उत्तर से दक्षिण तक बहुत दूर तक जो है स्थित है एंडीज पर्वत। यहाँ विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी जो है विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन, यहीं किसमें, यानी कि साउथ अमेरिका से होकर के बहती है। तो हम एक क्या देखें, एंडीज पर्वत देख लीजिएगा, एंडीज, दूसरा क्या, एक तो देख लिए एंडीज, एंडीज, और दूसरा क्या हम बोले हैं, ये एंडीज हो गया, और नील अमेजन नदी, सॉरी अमेजन नदी क्या है, विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन जो है इसी से होकर के बहती है। अमेजन, अमेजन रिवर जो है यहीं पे विश्व की सबसे क्या है, विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया के बारे में देखते हैं। सबसे छोटा महाद्वीप है, सबसे छोटा है, स्मॉलेस्ट कॉन्टिनेंट है कौन, ऑस्ट्रेलिया। यह पूरी तरह दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, पूरा तरह क्या है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह पूरा तरह क्या है, इस गोलार्ध में है, यानी कि साउदर्न हेमिस्फीयर में। यह चारों तरफ महासागरों से घिरा हुआ है, ये हर जगह से क्या है, महासागरों से ये घिरा हुआ है, इसलिए इसे क्या कहते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, महाद्वीपीय द्वीप हम बोल। ऑस्ट्रेलिया है, ये ऑस्ट्रेलिया, ये देख रहे हैं हर जगह। यह एक बहुत बड़ा महाद्वीप है, ठीक है, जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, पूरी तरह दक्षिणी गोलार्ध में, पूरी तरह कहाँ है, पूरी तरह दक्षिणी गोलार्ध में क्या है, ये है, यानी कि ऑस्ट्रेलिया के भी नीचे, ऑस्ट्रेलिया से भी नीचे, यानी कि दक्षिण ध्रुव के, दक्षिण ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में है। अब बताइए इसके मध्य में क्या है, आ, क्या है, अंटार्कटिका है। यह दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में स्थित है, इसलिए यहाँ हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका होता है। यहाँ स्नोफॉल हमेशा होते रहता है, इसलिए क्या है, <clears throat> ये बर्फ की मोटी चादर से ढका हुआ रहता। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो रिसर्च स्टेशन है। यहाँ पे क्या है, रिसर्च स्टेशन है। भारत का भी दो रिसर्च स्टेशन है, मैत एक है मैत्री और दूसरा है दक्षिण गंगोत्री, दूसरा क्या है? दक्षिण गंगोत्री, गंगोत्री। तो दो मेनली दो जो है क्या है, रिसर्च स्टेशन जो है, शोध संस्थान जिसको बोलते हैं वो है। तो हम नॉर्थ अमेरिका को समझे थे, हम क्या है साउथ अमेरिका को समझे थे। तो स्टेट हम किसको बोलते हैं? स्टेट दो स्थल अगर हम मिलता है तो ये क्या होगा, स्थोमस हो जाएगा, और जल का दो पार्ट मिलेगा तो क्या होगा, स्टेट हो जाएगा। ठीक है, तो इसको जल संधि बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? जल संधि और स्थल संधि। समझ में आ गया? तो स्थल संधि कौन है? जल संधि। यानी कि क्या होता है, दो वाटर बॉडी को जो मिलाता है उसको क्या बोलते हैं? जो वाटर बॉडी को मिलाएगा उसको हम स्टेट बोलेंगे। ये वाटर बॉडी हुआ और ये वाटर बॉडी हुआ, इसको अगर मिला रहा है तो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे हम स्ट्रेट। स्ट्रेट, स्ट्रेट मतलब क्या हो गया? जल संधि। ये जल संधि हुआ ना, जल दोनों तरह से मिल रहा है और संधि बोलेंगे। तो ओशियन के बारे में हम जानते हैं। The ocean water are always moving. समुद्र का जल क्या है, हमेशा देखते हैं ये चलते रहता है, यानी कि मूव होते रहता है। और फिर देखते हैं movement of ocean water are the waves, the tides, ocean current क्या है, ये हम देखते हैं क्या ये मूविंग करते रहता है, ओशियन का वाटर तो मूव करता है। अब इसके अलावा क्या होता है, इसमें तरंगे क्या क्या होती है, तरंगे होती है। और क्या होता है, ज्वार भाटा, ज्वार भाटा जिसको बोलते हैं भाटा, यही हुआ ज्वार भाटा। ओशियन करेंट मतलब क्या, हम ओशियन करेंट को भी हम देखते हैं, यानी कि moving movement of the ocean water are the two waves, the tides and ocean current. The five major ocean are the, कौन कौन सा है फटाफट देखते हैं। पैसिफिक ओशियन है, अटलांटिक ओशियन है, इंडियन ओशियन है, साउदर्न ओशियन है और आर्कटिक ओशियन है। और पैसिफिक ओशियन क्या है, सबसे बड़ा है। अब महासागर के बारे में, महासागर का जल क्या होता है, गतिशील होता है। हम सबको हम धीरे धीरे हम देख रहे हैं, बिल्कुल परेशान नहीं होना है, आराम आराम से हम देखेंगे। महासागर का जल क्या होता है, गतिशील होता है। जैसे क्या होता है, तरंगे जो है वेव्स, ज्वार भाटा और जल तरंगे जिसको हम करंट बोलते हैं, ओशियन करंट वो होता है। महासागर क्या है, पांच तरह का महासागर है। प्रशांत महासागर है, अटलांटिक महासागर है, हिंद महासागर है, दक्षिण महासागर है और आर्कटिक महासागर है। मेरियाना ट्रेंच के बारे में, जो मरियाना गर्त के बारे में हम लोग देखे हैं, वो कहाँ है? पैसिफिक ओशियन में है, यानी कि किस में है? प्रशांत महासागर में ये मोरियाना गर्त है, मोरियाना ट्रेंच है, जो सबसे गहरा ट्रेंच है। ये देखिए, ये क्या है? एशिया है, ठीक है, इधर यूरोप है, ये क्या है? अफ्रीका है, ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, ये ऊपर क्या है? नॉर्थ अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका, ये क्या है? साउथ अमेरिका है, ये ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये क्या है? अंटार्कटिका है। तो।